हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी के तब फीवरेट इस टॉक में और आज हम बात करने वाले ऐसे इस टॉक के बारे में जो की बजाज फाइनेंस को भी टक्कर देने वाला इस टॉक है अब देखिए बजाज फाइनेस जो है वो इतना महेंगा इस टॉक है कि बहुत से लॉग तंब उसके रिटन दिया उसकी शेर होलिंग पैटन कैसे है लेफ साइब पर जाकर उसके प्रोड़क्ट भी हम देखने वाले कि वो क्या क्या चीजे सेल करता है क्या काम है उसका प्लस दोस्तों हम उसकी चार्ट को भी डिसकस करने वाले है बने रही है इस वीडियो मार्केट मोजो की साइट की उपर और यहां पर हम उसके रिटन को डिसक्रस करने वाले की लॉंग तम पर्सपेक्टिव में उसने कितने रिटन दिये हुए है देखें पर मतलब जन्वरी से लेकिए अभी तक तो देखें 23% के रिटन इसने दिये हुए है बात करेंगर बात साल की तो 73% के रिटन दिये हैं तीन साल के रिटन आपको नेगेटिव दिखाई दे रहा होगा उसके रिजन भी है मैं आपको बताऊंगा लेकिन 5 साल देखें 25% 10 साल देखें 11% कितने अच्छे दोस्तों यहां पर रिटन हमको दिखाई दे रहे हैं चले इस तो आंगे बल होई है 10 से उपर होना मतलब किसी भी स्टॉक के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है यहां पर आप दे सकते हैं प्राइस तुब की वैल्यू भी बहुत ही शांदार है फाइनिशल ट्रेंड को दिखा देता हूं में आपको मार्केट मुझे का दोस्ते बहुत ही अच्छा आप कॉन सी कंपनी है चली यह भी देख लेते हैं कंपनी कर नाम है शेयरंनिश कम्पनी दोस्तों फाइनरेटिटेड है जैसे कि बजाज फाइनेस भी है बहुत कम प्राइस पर या विलेबल मैं आपको आता हूँ वह कितने कम प्राइस पर यह है लेकिन इसके अलाभा दोस चीज़े होती इन सभी को ये finance करती है, loan देती है और अपने field में दोस्तों ये काफी ही respected company है, आप ये कह सकते हैं कि अगर मैं आपको कुछ चुनंदा नाम लेने के लिए बलूँ finance industry में, तो सिर्दाम का नाम जरूर लिया जाएगा, अभी दोस्तों मैं आपको लिए चलता हू बजाज finance पांच आर के उपर का stock है, तो उसके उकाबले कितना चीपर stock है, लेकिन इसके मतलब यह नहीं कि से quality में कमी आ गई है, mid gap stock है, consumer finance से लिए इसका sector है, मैं आपको लिए बताया है, end, बात करें इसके PE के, तो मात तिर बारा का दोस्तों PE है, सेक्टर का PE देखेंगे सेक्टर के मुकाबले कितने सस्ते प्राइस पर यह अविलेबल है, लेकिन यहीं पर दोस्तों रुखने वाली बात बिलिकुल नहीं है, क्योंकि अगर मैं आपको PEARS पर लेकर जाओं, तो यहां पर देखें आप, बजाज finance जो है, उसका PE तकरिबन 76 का है, तो इसके मुकाब अगर मैं बात परो, domestic investor की, तो देखिए, उन्होंने भी 3.5 से इसको 4.5 कर दिया है, तो जितने भी बड़े-बड़े firms है, Mitchell funds है, यहां पर अपने holdings को बढ़ा रहे हैं, क्यों बढ़ा रहे हैं, क्यों बढ़ा रहे हैं, कि वो जानते हैं, कि आने वाले टाइम पर यहां पर report को submit किया है, जिसमें से 83% लोग का ऐसा कहना है, कि अभी यहां पर buy कर सकते हैं, और जो target price दिया है, 1963 कर दिया है, आने वाले एक साल के अंदर, although यह भी हो सकता है, कि इस से कम टाइम पर ही इस target को अच्छी कर ले, बड़ दोस्तों, एक long term के अगर हम बात करें, तो काफी अ दो बार देती है, final dividend भी देती है, तो आप कह सकते है, दो से तीन बार यह company जो है, आपको साल में dividend भी देती है, अभी दोस्तों, मैं आपको ले चलता हूँ, इसके चार्ट की ऊपर, और यहां पर देखी, तक्रीबन दोस्तों, यह company 1287 पे प्रेड करती हुई नजर आ रही ह अगर हम बात करें यहां से, तो सीज़ा सीधा हम को यहां पर चार्ट का एक upside दिखा देता है, कि किसका जो recent time का ही हाई है, वो तक्रीबन 1600 के price से उपर का ही है, तो दोस्तों, fundamentally भी यह stock strong है, मैंने आपको holdings भी दिखाई, मैंने आपको chart भी दिखा दिया, returns भी दिखा दिये कमपनी कैसा काम करती है, यह भी दिखा दिया, आपको क्या लगता है कि क्या ये कमपनी बाजास finance को टक्कर दे सकती है, मुझे comment box में जरूर बताईएगा, और क्या आपको भी लगता है कि ये कमपनी अच्छा से return देकर आपको profit कामा कर दे सकती है या नहीं, प्लीज मुझे comment box में जरूर बताईए, वीडियो पसंद आते हैं वीडियो को like करना ना बोड़े ना पसंद आए, तो dislike भी कर सकते हैं, चैनल पर जाकर और वीडियो को जरूर चैक आउट कीजिएगा, यहां तो बोड़े दिखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में